सुनने में आ रहा है कि दिवाली से पहले कॉंग्रिस को नया अध्यक्ष मिलेगा अभी लोग फिर से मंधन करने की बात कर रहे हैं पर जादतर लोगों को ये पता है कि होने क्या बाला है हर बार मंधन होता है पर मंधन में निकलता गांधी सरनेम ही है रिष्टा बदला हुआ होता है बस कॉंग्रेस में अध्यक्ष को लेकर बैठक तो हुई पर मीटिंग के बाद उनके कई नेताओं ने कहा कि राहुल गांधी जी को अध्यक्ष बनाना चाहें खेर जिस पार्टी का समिधान ही बस एक परिवार हो जो नेपुटिजम पर चलती हो तो चौकने वाली बात नहीं होगी कि अगर फिर से वही चेहरे दिख जाएंगे तबी तो लोग इसे कहते हैं कॉंग्रेस पार्टी प्राइवेट लिमिटेड वैसे एक कॉंग्रेस को कटपुतलियां बहुत ही पसंद रही है फैमिली सिस्टम वाले जब किसी पूजिशन को खुद नहीं होल्ड कर सकते तो कटपुतलियों को बिठा दिया लाता है देशनेपूरे दस साल कटपुतली को महसूस किया है जिन स्टेट्स में ये बचे हैं वहां भी कटपुतलियों का ही बैठी दिखती है इसलिए माना जा रहा है कि दिवाली के बाद अगर गांधी सरनेम अध्यक्ष नहीं होता है तो कोई कटपुतली ही बिठाया जाएगा बस उस कटपुतली को फाइनल करने का टाइमिन को जाईए वैसे आपको क्या लगता है कि कॉंग्रेस को नया ध्यक्ष मिलेगा या वही पुराने चहरे होंगे या फिर कोई कटपुतली आएगा अपनी राय हमें कॉमेंट सेक्शन पर जरूर बताएं